तो आज हम लोग क्वेश्चन आंसर डिस्कशन में आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं CONCETRATION टर्म से रिलेटेड। आज हम इसमें जानेंगे कि CONCETRATION OF SOLUTION क्या होता है, और हम लोग इसमें ये भी जानेंगे कि हम, अ, CONCENTRATION in terms of percentage कैसे हम लोग कैलकुलेट करते हैं या कैसे उसको डिफाइन भी हम लोग करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन है आज का, और ये क्वेश्चन क्या है कि अगर आपको पूछा जाए कि डिफाइन करिए किसको, या what is CONCENTRATION OF SOLUTION, define CONCENTRATION in terms of percentage. ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हमको यहाँ पे CONCETRATION OF SOLUTION को डिफाइन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्या लिखिएगा, CONCETRATION OF SOLUTION, CONCENTRATION OF SOLUTION. देखिए सबसे पहले हम इस पॉइंट को समझते हैं, ठीक है, कि जो CONCENTRATION की हम बात करते हैं सॉल्यूशन में वो हम आखिर है क्या, उसको आप एक बार समझ लीजिएगा तो फिर आप डिफ-, डिफाइन कर आसानी से इसको कर सकते हैं। देखिए अगर आपके पास, ठीक है, मान लीजिए कि ये आपके पास क्या है, आपके पास यहाँ पे ये एक कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर हमारे पास सॉल्यूशन है। ठीक है, अब देखिए सॉल्यूशन कैसे बना होता है, तो सॉल्यूशन बना होता है सॉल्यूट, ठीक है, सॉल्यूशन कैसे बना होता है, तो सॉल्यूशन बना होता है सॉल्यूट से और सॉल्वेंट के मिलने से, और सॉल्वेंट्स के मिलने से। जनरली हम लोग क्या करते हैं, जब भी हम लोग सॉल्यूशन की बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग CONCENTRATION टर्म्स में जनरली हम लोग सॉल्यूट के अमाउंट को एक्सप्रेस करते हैं। ठीक है, तो आप क्या पाएंगे कि यहाँ पे इसका भी कुछ अमाउंट दिया रहेगा, ठीक है, इसका भी कुछ अमाउंट दिया रहेगा और इसका भी कुछ क्या दिया रहेगा, अमाउंट दिया रहेगा। अब ये अमाउंट अलग-अलग यूनिट में हो सकता है, ये अमाउंट आपको मास के टर्म्स में दिया रह सकता है, ये अमाउंट VOLUME के टर्म्स में दिया रह सकता है, ये अमाउंट आपको, अ, मोल के टर्म्स में दिया रह सकता है। तो इस तरीके से आपको दिया जाता है। तो जनरली हम लोग किसी भी सॉल्यूशन के अंदर अगर हम CONCENTRATION की बात करते हैं तो उस CONCENTRATION में हम लोग जनरली किसकी बात करते हैं, तो उस CONCENTRATION में हम लोग जनरली जो बात करते हैं वो हम लोग सॉल्यूट के अमाउंट की बात करते हैं। तो इसको हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे, तो देखिए अगर आपको सॉल्यू-, CONCENTRATION टर्म्स को डिफाइन करना है, सॉल्यूशन में CONCENTRATION टर्म्स को आपको डिफाइन करना है, यानी CONCENTRATION कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो इसको आपको डिफाइन करने के लिए लिखना पड़ेगा कि it is, it is relative amount of, it is relative amount of solute present in solute present in present in solvent, solvent और इन सॉल्यूशन। ठीक है, तो कभी-कभी हम लोग सॉल्वेंट में भी, अ, एक्सप्रेस करते हैं CONCENTRATION को, और ज़्यादातर जगह हम लोग इसको, अ, सॉल्यूशन के टर्म्स में, तो ये सॉल्यूशन के टर्म्स में हम लोग बताते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन।
ठीक है जी, ये बात अपने को समझ में आ गई। अब आपको यहाँ पे इसका क्या लिख देना पड़ेगा, आपको यहाँ पे इसका फॉर्मूला लिखना पड़ेगा। तो कंसंट्रेशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमको इसका फॉर्मूला लिखना पड़ेगा और इस फॉर्मूले में आपको क्या लिखना पड़ेगा, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट ऊपर लिखना पड़ेगा, amount of solute divided by amount of, amount of solvent और सॉल्यूशन। ठीक है, अब ये चीज़ आपके क्वेश्चंस में दिए रहेंगे, अब आपको वहाँ से आसानी से क्या करना है, कैलकुलेट करना है। अब देखिए यहाँ पे जो हम बात करने जा रहे हैं, अब दूसरा जो क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि आप CONCETRATION टर्म्स को डिफाइन करिए जो कि परसेंटेज में हम लोग एक्सप्रेस करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो दूसरा सेकंड पार्ट है वो आपका सेकंड पार्ट है CONCETRATION, CONCETRATION, CONCETRATION terms in percentage. ठीक है, अगर आप परसेंटेज की बात करें कि CONCETRATION टर्म्स जो होते हैं वो परसेंटेज में हम लोग इसको कैसे एक्सप्रेस करते हैं, तो देखिए हम लोग इसको अलग-अलग तरीके से एक्सप्रेस करते हैं। पहला जो एक्सप्रेशन होता है इसको हम बोलते हैं percentage, percentage by mass, percentage by mass. ठीक है, इसको हम लोग small W by capital W के टर्म्स में लिख सकते हैं। दूसरा जो आपका होता है वो होता है percentage by volume, percentage by volume, और इसको हम लोग ऊपर स्मॉल we और नीचे कैपिटल वी से डिनोट करते हैं। और तीसरा जो है आपका percentage mass by volume, percentage mass by volume, mass by volume. यहाँ पे हम लोग यहाँ पे डब्ल्यू लेते हैं और नीचे हम लोग वी लेते हैं। तो देखिए इतने टर्म्स में हम लोग इसको क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। तो आइए अब वन बाय वन करके हम इसको डिफाइन करते हैं। अब चलिए, अब हम डिफाइन जो करने जा रहे हैं वो डिफाइन करने जा रहे हैं किसके बारे में, परसेंटेज by mass के बारे में। ठीक है, तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे, इसको अगर डिफाइन करना होगा तो आप कैसे डिफाइन करोगे, यहाँ पे आप लिखोगे मास ऑफ सॉल्यूट, और ये सॉल्यूट का जो मास होगा वो किसमें होगा, इन ग्राम। ठीक है, present in, present in 100 gram of solution. ठीक है, 100 gram of solution is called, is called mass percent of solute, mass percent of solute. देखिए यहाँ पे हम हंड्रेड क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हम लोग परसेंटेज की जो बात करते हैं वो परसेंटेज की बात हम हमेशा किसमें करते हैं, तो हम हंड्रेड में करते हैं, इसलिए यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे जो आप फॉर्मूला लिखेंगे, यानी यहाँ पे आप देख रहे हैं दोनों का मास दिया गया, जब दोनों का मास दिया है और तो मास जो होता है वो टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करता है। तो यहाँ पे आप इस पॉइंट को लिखिएगा कि mass percentage is independent, independent of temperature, of temperature, ठीक है। तो ये टेम्परेचर्स पे डिपेंड नहीं करते हैं। अब आपको यहाँ पे हमको इसका क्या लिख देना है, हमें इसका फॉर्मूला लिख देना है। तो मास परसेंट अगर आपको लिखना है तो इसको आपको लिखना पड़ेगा, ऊपर लिखना पड़ेगा आपको मास ऑफ सॉल्यूट, ये ग्राम में रहेगा, और नीचे लिखना पड़ेगा मास ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है, और ये किसमें लिखना पड़ेगा, ये भी ग्राम में, और ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, आपको हंड्रेड से, ठीक है। अच्छा, इसको अगर आप लिखना चाहें तो देखिए, अगर आप टोटल मास में किसी के मास का आप रिलेटिव, अ, स्टडी कर रहे हैं तो वो उसको हम लोग फ्रैक्शन में बोल सकते हैं। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, mass fraction of solute, mass fraction of solute, और इनटू आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हंड्रेड। तो यहाँ पे इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं किसके बारे में। अब देखिए यहाँ पे एक और टर्म आप अगर आप चाहें तो इसमें आप ऐड ऑन कर सकते हैं। जैसे देखिए अगर इस फॉर्मूले की हम बात करें, ठीक है, तो इस फॉर्मूले में अगर हम देखें तो आपके पास जो ये मास ऑफ सॉल्यूशन है, इस मास ऑफ सॉल्यूशन को आप कैसे बदल सकते हैं, आप इसको ऐसे बदल सकते हैं, mass of solute plus mass of solvent, ठीक है, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। तो अगर आपको मास ऑफ सॉल्यूशन पूछा जाए तो मास ऑफ सॉल्यूशन में ये दोनों कंपोनेंट के मास को आपको क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा, ठीक है जी। चलिए अब हम लोग दूसरे टर्म्स को डिस्कस करने चल रहे हैं। तो देखिए अब हम लोग डिस्कस करेंगे परसेंटेज मास बाई VOLUME की बात करेंगे। नहीं, पहले हम लोग ये चेक देख लेते हैं, ओ, ठीक है, परसेंटेज मास बाई VOLUME की हम लोग बात कर लेते हैं। ये हमारा सेकंड हो गया जी, ठीक है। तो देखिए इसमें भी आपको उसी तरीके से डिफाइन करना है। कैसे डिफाइन करेंगे, तो यहाँ पे VOLUME की बात हो रही है तो हम लोग VOLUME के टर्म्स में इसको डिफाइन करेंगे। तो क्या लिखेंगे, यहाँ पे आप लिखिएगा mass of solute, mass of solute, और ये मास ऑफ सॉल्यूट किसमें रहेगा जी, ग्राम में रहेगा, ठीक है। Present in present in 100 millilitre solution, 100 millilitre solution is called, is called percent mass by volume या percentage mass by volume, percent mass by volume, ठीक है। तो देखिए परसेंट मास बाई वॉल्यूम को हम लोग इस तरीके से लिखते हैं, परसेंट ऊपर हम लोग लिखते हैं डब्लू और नीचे जो लिखते हैं वो वी। तो याद रखिए ये जो ऊपर वाला होता है ये होता है क्या, मास ऑफ सॉल्यूट, ठीक है, और ये जो नीचे वाला जो होता है ये होता है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, और ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हम लोग किसमें लिखते हैं, मिलीलीटर में लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इस CONCETRATION टर्म में वॉल्यूम आ गया, तो जहाँ भी वॉल्यूम टर्म आएगा वो टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि percent mass by volume is temperature dependent, temperature dependent, ठीक है जी। ये टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, ये टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा, ठीक है। यानी टेम्परेचर अगर इंक्रीज करोगे तो आपका इसका वैल्यू आपका डिक्रीज होगा, तो ये पॉइंट याद रखेंगे। तो अब यहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, अगर आपको लिखना पड़ेगा percentage mass by volume, mass by volume, तो आप इसको कैसे डिफाइन करोगे, मतलब कैसे फॉर्मूला लिखेंगे हम लोग, तो यहाँ पे लिखेंगे mass of solute in gram रहेगा divided by volume of solution, volume of solution, ठीक है, इन मिलीलीटर, ठीक है, और यहाँ आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 100 से, क्योंकि हम लोग परसेंटेज की बात कर रहे हैं। तो आप इस तरीके से, अ, परसेंटेज मास बाई वॉल्यूम को एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट टर्म को डिफाइन करने चल रहे हैं, और ये नेक्स्ट टर्म जो है ये आपको है परसेंटेज वॉल्यूम बाई वॉल्यूम। देखिए यहाँ पे आप कैसे इसको डिफाइन करेंगे, यहाँ पे दोनों टर्म्स आपके वॉल्यूम में है, ठीक है, यहाँ पे आपका दोनों टर्म्स वॉल्यूम में है, तो जब दोनों टर्म्स वॉल्यूम में है तो हम इसको मास, अ, परसेंटेज बाई वॉल्यूम भी बोल सकते हैं, या ये ध्यान रखिए ऐसे भी लिख सकते हैं, वॉल्यूम बाई वॉल्यूम भी लिख सकते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए तो आप इसको कैसे डिफाइन करोगे, तो इसको डिफाइन करने के लिए आप दोनों टर्म को वॉल्यूम में एक्सप्रेस करेंगे। एक चीज़ देख लेते हैं हम लोग, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और परसेंट बाई वॉल्यूम भी लिखते हैं, परसेंट बाई वॉल्यूम, ठीक है जी। तो चलिए इसको डिफाइन करते हैं। पहले यहाँ पे आपको दोनों के टर्म को वॉल्यूम में दिखाना होगा, तो volume of solute in millilitre present in 100 millilitre of solution is called volume percentage, volume percent, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, या आप इसको बोल सकते हो परसेंट बाई VOLUME, ऐसे भी आप इसको लिख सकते हो। अब देखो यहाँ पे VOLUME टर्म आ गया है तो आपको लिखना पड़ेगा कि it is, it is temperature dependent, it is temperature dependent, ठीक है। अब आइए इसका हम लोग क्या लिख लेते हैं, अब हम इसका फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि <clears throat> आप परसेंट बाई VOLUME लिखिए तो कैसे लिखेंगे, तो देखिए इसको हम लोग यहाँ पे दिखा रहे हैं, तो इसको थोड़ा देखिए आप, इसको हम इस तरीके से लिख रहे हैं, परसेंट ऊपर स्मॉल we दे रहे हैं और नीचे कैपिटल वी। तो ऊपर वाला जो VOLUME है ये किसका VOLUME है, this is VOLUME of solute, ये मिलीलीटर में रहेगा, और नीचे वाला जो है ये आपका है VOLUME of SOLUTION, और ये भी आपका क्या रहेगा, मिलीलीटर में रहेगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि आप परसेंट VOLUME बाई VOLUME को कैसे फॉर्मूला बता सकते हैं, तो आपको लिखना पड़ेगा VOLUME of solute in millilitre divided by VOLUME of SOLUTION, ठीक है, इन मिलीलीटर, और यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना होगा किससे, 100 से। तो आप इस तरीके से क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हमने डिफाइन किया CONCENTRATION टर्म्स को कि CONCENTRATION OF SOLUTION क्या होता है, फिर हमने परसेंट CONCENTRATION में, अ, percent by mass, percent by mass and VOLUME देखा, और फिर हमने परसेंट बाई VOLUME टर्म्स को देखा। Okay, thank you.